दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम Newsmanthan के साथ मैं Urmilesh. Newsmanthan के इस एपिसोड में हम Parliament ऑफ इंडिया में संसद के दोनों सदनों की बात मैं कर रहा हूं। दोनों सदनों में जो इस सप्ताह बहुत महत्वपूर्ण जो प्रोसीडिंग हुई, उस प्रोसीडिंग से उठते हुए कुछ सवाल, कुछ मुद्दे, कुछ प्रकरणों पर आज अपनी बात कहूंगा। माननीय प्रधानमंत्री जी ने एक अपने भाषण में इतिहास से जुड़े एक ऐसे प्रश्न को उलझा दिया है जिस पर अपनी बात कहना मुझे लगता है ये जरूरी है। उन्होंने बहुत ही मजाकिया लहजे में कहा कि इस परिवार के लोग Nehru का सरनेम नहीं लगाते हैं, गांधी का क्यों लगाते हैं? क्या शर्माते हैं? क्या Nehru में उनका जो लबो-लुबाब कहने का था कि क्या Nehru के नाम से उनको क्या है, क्यों नहीं लगाते, किस बात की बात, किस बात का उनको स्वाभिमान है और किस बात का उनको है कि वो Nehru जी बड़े नेता इतने थे लेकिन Nehru का सरनेम ही नहीं लगाते, ये वो कहना चाहते थे। दोस्तों, मुझे लगता है कि ये प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि इसमें न केवल एक गलत बयानी है बल्कि परंपरा का निषेध भी है। परंपरा न जानने की एक, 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 एक स्थिति दिखाई देती है। और तीसरी बात कि फिरोज गांधी के बारे में कहीं ना कहीं मैं समझता हूं कि प्रधानमंत्री जी ने उनकी, उनकी, उनकी जो एक हैसियत है हमारे समाज और इतिहास में, उनका जो अवदान है उसको भी कहीं ना कहीं नजरअंदाज किया गया है। जब सरनेम की चर्चा होती है तो फिरोज गांधी के सरनेम पर अगर सवाल उठता है तो निश्चित रूप से वो नजरअंदाज होता है, उन, उनका, उनका जो व्यक्तित्व है या उनका, उनकी जो विरासत है। सबसे पहले मैं बता दूं बहुत सामान्य इंफॉर्मेशन कि फिरोज गांधी के पिता गुजराती पारसी थे, गुजरात के रहने वाले पारसी थे, लेकिन ये परिवार शिफ्ट हो गया था इलाहाबाद। और फिरोज गांधी गांधी सरनेम नहीं लिखते थे, ये बात सही है। उनका जो सरनेम था फिरोज जहांगीर गांधी था, फिरोज जहांगीर गांधी, घ की मात्रा आ और उसके ऊपर बिंदी लगता था और दी, द में बड़ी ई की मात्रा गांधी।
लेकिन गांधी कैसे हुआ? दोस्तों, ये पारसी परिवार बहुत संयत, बहुत शालीन परिवार था और फिरोज गांधी बेहद प्रतिभाशाली थे। वो विदेश में भी पढ़ाई किए। जब 1942 में हिंदू रीति से इंदिरा गांधी की फिरोज गांधी से शादी हुई, उस वक्त कमला Nehru जी, इंदिरा गांधी जी की माता जी, महात्मा गांधी से उनकी इस बारे में बातचीत पहले से चल रही थी कि बिटिया शादी करना चाहती है और शादी एक गुजराती पारसी परिवार के फिरोज गांधी से करना चाहती है। फिरोज गांधी भारत की आज़ादी की लड़ाई में एक ऐसे नौजवान के रूप में ख्यात हो चुके थे, प्रसिद्ध हो चुके थे, जो अपनी बौद्धिक मेधा से, प्रतिभा से इलाहाबाद, उत्तर प्रदेश और देश के युवाओं को काफी आकृष्ट करते थे, बहुत प्रखर थे। शादी पर सहमति बन गई थी, लेकिन समस्या ये थी कि Congress के अंदर और Congress के बाहर बहुत सारे लोग अंतर्धर्मीय शादी का ये सवाल खूब उठाएँगे। इतिहासकारों ने इस बारे में लिखा है कि फिरोज गांधी ने स्वयं प्रे-, प्रेरित होकर के और गांधी शब्द जो सरनेम था उसको गांधी में तब्दील कर दिया। लेकिन दूसरे कुछ लोगों का कहना है, इतिहासकारों का, कि नो, गांधी जी ने स्वयं इनिशिएटिव लिया और उनका सजेशन था कि गांधी सरनेम को गांधी में तब्दील कर दिया जाए, वो ज्यादा बेहतर होगा, मैं अपना सरनेम दे देता हूँ। इस तरह से बहरहाल इन दोनों कहानियों में जो भी सही हो, लेकिन ये दोनों वर्जन इतिहासकारों ने उद्धृत किए हैं। एक कि फिरोज गांधी ने स्वयं गांधी जी से प्रभावित होकर अपना सरनेम गांधी, जो गांधी से काफी मिलता मिलता जुलता था, उसको गांधी कर लिया, और दूसरा ये कि स्वयं महात्मा गांधी का ये सजेशन था। तो इस तरह से फिरोज जहांगीर गांधी फिरोज गांधी बन गए। और शादी करने के कारण, चूँकि हिंदू रीति से शादी हुई थी, इलाहाबाद में हुई थी, 1942 में हुई थी, इसलिए इंदिरा गांधी ने इंदिरा प्रियदर्शनी Nehru जो इंदिरा थी वो बन गई इंदिरा गांधी। तो ये कहानी है। माननीय प्रधानमंत्री देश के सर्वोच्च निर्वाचित नेता हैं, कार्यकारी जो, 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 जो एग्जीक्यूटिव है उसमें, मतलब जो हमारा जो सबसे ज्यादा सरकार का नेतृत्व करने वाली जो शक्तियाँ हैं उसके सबसे बड़े नेता हैं। मुझे लगता है इतिहास की इस महत्वपूर्ण, इस महत्वपूर्ण वाकये को उनको उसको उसका मजाक नहीं उड़ाना चाहिए था, और न तो किसी परिवार पर इसको अपमानित करना या सम्मानित करना इस विवाद में उसको फंसाना चाहिए था कि वो गांधी सरनेम से आ, आ, वो, वो सम्मानित होता है या Nehru नाम को छोड़ने से वो अपमान से बचने की कोशिश करता है। मतलब ये मुझे लगता है ये विवाद का विषय नहीं बनाया जाना चाहिए। और इसी के साथ दोस्तों मैं फिरोज गांधी के बारे में दो बातें कहकर अपनी बात खत्म करूँगा इस मुद्दे पर। पहली बात, कि 1956 अगर मैं याद कर पा रहा हूँ तो 1956 में फिरोज गांधी ने भारत के एक सांसद के रूप में, रायबरेली से वो सांसद थे, वही पहले व्यक्ति हैं इस देश में जिनकी वजह से भारत के मीडिया को Parliament की प्रोसीडिंग कवर करने का अधिकार मिला। सरकार के न चाहते हुए फिरोज गांधी ने Parliament में एक प्राइवेट मेंबर बिल पेश किया और उस प्राइवेट मेंबर बिल को आमतौर पे संसद की मंजूरी प्राइवेट मेंबर बिल को आमतौर पे नहीं मिलती, उसको मंजूरी मिल गई और मंजूरी मिली तब प्रेस फ्रीडम के लिए parliamentary proceeding protection of publication act 1956 बना। तो आज भारत का मीडिया अगर Parliament को कवर कर रहा है, दूरदर्शन से लेकर के तमाम टेलीविजन चैनल अगर खबरें दिखा रहे हैं, तो इसके पीछे भी फिरोज गांधी हैं। फिरोज गांधी के कानून के कारण ही भारत के प्रेस को संसद भवन के अंदर घुस करके, प्रेस दीर्घा में बैठ करके और प्रोसीडिंग को रिपोर्ट करने का अधिकार मिला। ये फिरोज गांधी का अवदान है। इसलिए मैं समझता हूँ कि माननीय प्रधानमंत्री को फिरोज गांधी के प्रति यह यह जो उन, यह जो उनका अवदान है, इसे भी याद करना चाहिए था कि उनका न, न कि उनके गांधी और गांधी सरनेम को लेकर कंफ्यूजन में पड़ना चाहिए था या देशवासियों को कंफ्यूजन में डालना चाहिए था। मुझे लगता है फिरोज गांधी का सरनेम विवाद का विषय नहीं बनाया जाना चाहिए। एक दूसरा काम भी किया था फिरोज गांधी ने और आज बहुत रिलेवेंट है। आज देश के एक बड़े औद्योगिक घराने पर एलआईसी से लेकर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और पंजाब नेशनल बैंक के तमाम के की की, की धनराशि, हजारों करोड़ की धनराशि को निवेश किए जाने का ले, को लेकर कि उसकी उसकी संपत्तियाँ सरकारी जो बैंक हैं, सरकारी जो कॉरपोरेशन है, उनकी संपत्ति वहाँ लगी है। आज इस पर विवाद बड़ा खड़ा हो गया है। लेकिन भारत में इस तरह का पहला विवाद एलआईसी को लेकर ही हुआ था और वो विवाद हुआ था 16 दिसंबर 1957 को और इसे खड़ा किया था फिरोज गांधी ने। फिरोज गांधी ने जो खड़ा किया था उसको हरिदास मुंद्रा स्कैंडल कहा जाता है दोस्तों। और ये जो हरिदास मुंद्रा स्कैंडल है, इसमें LIC life insurance India corporation of India, life insurance corporation of India, इसका जो था पैसा एक करोड़ पच्चीस लाख रुपया कलकत्ता के पूंजीपति मुंद्रा साहब के आ, कंपनी में ये इन्वेस्ट किया गया था, इसको लेकर फिरोज गांधी ने सवाल उठाया और वो उस समय का पहला फाइनेंशियल स्कैम बना, पहला फाइनेंशियल स्कैम बना इस देश का। नेहरू गवर्नमेंट की बहुत बुरी स्थिति हो गई और अपमानित काफी महसूस किया नेहरू ने अपने ही दामाद के हाथों, अपने ही दामाद ने जिस तरह उनके साथ और उनकी सरकार को एक्सपोज कर दिया, पूरी सरकार चकित थी, लेकिन फिरोज गांधी मानने वाले नहीं थे। और फिरोज गांधी के कारण देश की एक बड़ी परिसंपत्ति एक करोड़ पच्चीस लाख की, उसका जो है एक तरह से उसकी रक्षा हुई और उस समय के वित्त मंत्री टीटी कृष्णमाचारी को पद छोड़ना पड़ा। जस्टिस एमसी छागला की अगुवाई में जाँच कमेटी बैठी और मामले को साफ-साफ उन्होंने बताया कि जो फिरोज गांधी ने आरोप लगाए हैं वो सही थे। तो ये आज के दौर में कोई जाँच कराने को भी तैयार नहीं है। आज के दौर में Parliament में जेपीसी की मांग हो रही है, कोई जाँच कराने को तैयार नहीं है, लेकिन एक फिरोज गांधी के रेज करने पर सवाल जाँच बैठ गई थी। तो एक सरकार वो थी, एक संसद वो थी, एक पार्लियामेंटेरियन वो था। और आज का दौर हम देख रहे हैं कि जब सारा अपोजिशन लगा हुआ है जाँच में तो कोई जाँच नहीं हो रही है। तो जनतंत्र की स्थिति वो और जनतंत्र की स्थिति आज, दोनों की तब्दीली आप देख सकते हैं, दोनों का बदलाव आप देख सकते हैं। तो दोस्तों ये थे फिरोज गांधी जिन्होंने दो बड़े महत्वपूर्ण, मैं अनेक ऐसे उदाहरण दे सकता हूं जो फिरोज गांधी ने किया, इसलिए मैं समझता हूं कि फिरोज जहांगीर गांधी, जहांगीर उनके पिता का नाम था जो यूज करते थे वो, लेकिन popularly known as Feroz Gandhi, वो एक बड़े व्यक्ति थे, वो एक बड़े पार्लियामेंटेरियन थे। और मैं समझता हूं कि 48 वर्ष 49 वर्ष की अवस्था में उनका हृदय, हृदयाघात से, हार्ट अटैक से उनकी मौत हुई थी। अगर आ, ये, ये जो आ, आ, वो जीवित रहते तो बहुत बड़ा उनका किरदार था, बहुत ज़्यादा वो कंट्रीब्यूट कर कर सकते थे इंडियन डेमोक्रेसी के लिए, लेकिन दुर्भाग्यवर, दुर्भाग्यवश उनका देहांत हो गया। दोस्तों बहुत सारी बातें हो चुकी हैं, लेकिन जिन बातों पर कम चर्चा हुई है हम उन पर भी अपनी बात कहेंगे, और जिन पर खूब चर्चा हुई है लेकिन बहुत सारे सवाल उसमें भी गायब हैं, छूटे हैं, उन पर भी बात करेंगे। पहली बात है कि राहुल गांधी और Congress अध्यक्ष श्री खड़गे ने क्रमशः Lok Sabha और राज्यसभा में जो भाषण दिया, राष्ट्रपति के अभिभाषण पर प्रस्तुत सरकार के धन्यवाद प्रस्ताव के सिलसिले में, उसमें भाषण उन्होंने धारा प्रवाह दिया, टोका टोकी बीच में हुई, खड़गे साहब के भाषण के दौरान कुछ ज्यादा हुई, राहुल गांधी के समय कुछ कम हुई।
लेकिन कई घंटे भाषण के बाद, यानी भाषण के खत्म होने के कई घंटे बाद, दोनों नेताओं के भाषणों में कट किए गए, यानी एक्सपंज कर दिया गया उनका भाषण। अब उनके भाषण लाखों करोड़ों लोग सुन चुके थे टेलीविजन के जरिए, आकाशवाणी पर भी और अखबारों में भी, वेबसाइटों पे भी, यूट्यूब चैनलों पर भी, लेकिन फिर भी कट लगा, फिर भी एक्सपंज किया गया, ताकि जो Parliament की अपनी जो प्रोसीडिंग होती है उसमें जो इंटैक्ट रहे भाषण, वह संशोधित या एक्सपंज या कटा हुआ भाषण सुरक्षित रहे, वो धारा प्रवाह जो उन्होंने बोला है वो सब कुछ प्रोसीडिंग का पार्ट न बन सके। Rahul Gandhi के भाषण में 18 कट लगे, यानी 18 टुकड़े उनके हटाए गए, और खड़गे साहब के भाषण में 6 टुकड़े उनके हटाए गए, 6 जगह कट लगे। सवाल इस बात का है, ये तो सामान्य जानकारी हुई कि ऐसा क्यों किया गया और इसके लिए क्या वजह हो सकती है, और दूसरी बात कि इसका फायदा क्या है। दोस्तों, सबसे पहले मैं बता दूं कि आमतौर पे अपोजिशन के बड़े नेताओं का भाषण एक्सपंज तब तक नहीं किया जाता, जो संसद की एक परंपरा रही है, जब तक कि कोई अनपार्लियामेंट्री लैंग्वेज का इस्तेमाल न हुआ हो या ऐसे मुद्दे न उठाए गए हों जो संसद की जो प्रोसीडिंग के जो तौर तरीके हैं उसके सिद्धांततः बिल्कुल उलट हों। सिर्फ ऐसे मुद्दों को एक्सपंज करने का दायित्व जो है पीठासीन अधिकारी का होता है। कई बार सत्ता पक्ष की ओर से पार्लियामेंट्री अफेयर्स मिनिस्टर प्रस्ताव भी देते हैं और वो जब मुद्दा जाता है तो उस पर विचार किया जाता है और फिर प्रिसाइडिंग ऑफिसर अपनी, अपना फैसला सुनाते हैं। इस मसले पर जो हमारी जानकारी है कि सरकार की तरफ से प्रोसीडिंग ऑफिसर्स को, यानी स्पीकर या राज्यसभा के चेयरमैन या वाइस चेयरमैन जो भी हों, उनको ये प्रस्ताव गया और फिर वो कट कर दिया गया, एक्सपंज कर दिया गया हिस्सा। लेकिन तब तक लाखों करोड़ों लोग सुन चुके थे। तो इसका मतलब यह है कि कहीं ना कहीं, क्योंकि भारत के प्रधानमंत्री ने जब अभिभाषण पर जो चर्चा हुई थी उसका जब जवाब देना शुरू किया तो उन्होंने अडानी प्रकरण पर Rahul Gandhi या खड़गे साहब द्वारा उठाए गए सवालों का कहीं उन, उनको टच ही नहीं किया। प्रधानमंत्री बिल्कुल उनके लिए वो मुद्दा ही नहीं था। क्यों मुद्दा नहीं था? क्योंकि वो प्रोसीडिंग से बाहर कर दिया गया था, जो असल सवाल जुड़े थे अडानी के पूरे के पूरे मामले से। इसलिए प्रधानमंत्री ने स्वतंत्रता अपनी, उन अपनी स्वतंत्रता का इस्तेमाल करते हुए उन्होंने इस बात को तवज्जो नहीं दी कि राहुल गांधी का जो भाषण कट चुका है, जिसके कई पार्ट्स काटे जा चुके हैं, या खड़गे साहब के बहुत सारे भाषणों के पार्ट कट चुके हैं, उनको तवज्जो देकर उनको डिस्कस किया जाए। तो एक तरह से जो एक्सपंज मैटर है उसका सीधा रिश्ता सरकार की के बचाव से जुड़ता है। अब सवाल इस बात का है कि क्या शालीन ढंग से पार्लियामेंट्री जो वैल्यूज हैं उनकी रोशनी में दिया गया बयान एक्सपंज करना, अगर वो सरकार के पक्ष में जाता है तो क्या ये ठीक है? सरकार सरकार का बचाव करता है तो क्या ये ठीक है? दोस्तों, हम सवाल नहीं उठा रहे हैं किसी के रूलिंग पर, लेकिन एक पार्लियामेंट्री जो सिस्टम है उसके एक छात्र के नाते, एक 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 उसके अध्येता के नाते मेरा यह मानना है कि ये ठीक नहीं है। और ठीक यही बात मिस्टर खड़गे ने अपने उस पत्र में उठाया है, यही बात, यही यही सवाल उठाया है। उन्होंने राज्यसभा के सभापति को लिखे पत्र में इस पर एतराज जाहिर किया और एतराज जाहिर करते हुए उन्होंने साफ याद दिलाया है कि भारत के संविधान की आर्टिकल 105 उसके तहत कॉन्स्टिट्यूशन इस बात की गारंटी करता है कि मेंबर ऑफ Lok Sabha Lok Sabha और राज्यसभा वो हाउस में अपनी बात कह, कहने के लिए पूरी तरह पूरी तरह स्वतंत्र हैं और एथेंटिकेशन यानी किसी भी बात अब जो कहे वो रहे हैं शालीन ढंग से पार्लियामेंट्री प्रोसीजर के तहत पार्लियामेंट्री लैंग्वेज में, उसके लिए एथेंटिकेशन की कोई जरूरत नहीं है। ये संविधान का आर्टिकल 105 कहता है। ये बात उन्होंने अपने पत्र में भी कही है। और अब देखना यह है कि इस पर बहस क्या संसद के अंदर और संसद के बाहर चलती है या नहीं। लेकिन ये आम तौर पे अगर अतीत की बहसों को देखें तो ऐसा नहीं हुआ करता था। कोई भी विपक्ष का नेता, चाहे वो जितना भी आलोचनात्मक होता था सरकार पर, कभी इस तरह से एक्सपंज नहीं किया जाता था बड़े नेताओं का बयान, जब तक कि शालीनता या पार्लियामेंट्री जो प्रोसीजर है उसका वायलेशन या उल्लंघन नहीं होता था। तो ये कुछ बातें मैं आज Newsmanthan में करना चाहता था। और आ, दोस्तों, आप इस एपिसोड को देखने के बाद ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसा लगा। इन्हीं शब्दों के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।